नई दिल्ली मध्य जिला पुलिस ने बारह अप्रैल को एक रैकेट का भंडाफोड़ किया था, जो IPL मैचों के लिए नकली टिकट छापता था और तीन नाबालिगों सहित करीब पांच लोगों को भी गिरफ्तार किया। ये सभी मुंबई के निवासी हैं और IPL मैचों की मेजबानी करने वाले शहरों में नकली टिकटों को मूल दरों से दोगुनी या फिर तीन गुना अधिक कीमत पर बेचने के लिए जाते थे। वहीं मामला दर्ज कर आगे की कार्रवाई की जा रही है। डी सी पी सेंट्रल संजय कुमार सेन ने कहा कि एक विशेष टीम का गठन किया गया था। इसने पहले तीन लोगों को पकड़ा और उनके पास से चौबीस टिकट जब्त किए गए। वो उन्हें मूल कीमत से करीब तीन गुना अधिक कीमत पर बेच रहे थे और बाद में एक अन्य व्यक्ति को भी पकड़ा गया और जाली टिकट उससे जब्त किए गए। इसके बाद कुल पांच लोगों को पकड़ा गया और ये सभी मुंबई के निवासी हैं और IPL मैचों की मेजबानी करने वाले शहरों में जाली टिकटों को मूल दरों से दोगुनी या फिर तीन गुना अधिक कीमत पर बेचने के लिए जाते थे। वहीं मामला दर्ज कर लिया गया है और आगे की जांच की जा रही है।
मध्य जिला पुलिस द्वारा IPL क्रिकेट मैच के पुख्ता इंतजाम के साथ साथ इलीगल एक्टिविटीज़ पर नज़र रखी जा रही थी। इसी के मद्देनज़र पिछले मैच के दौरान बैटिंग वाले ग्रुप को पकड़ा गया। इस मैच के दौरान ब्लैक मार्केटिंग करने वाले लोगों को पकड़ने में सफलता मिली है। इसके लिए एक खास टीम तैयार की गई थी। सादा कपड़ों में ये तैनात थे और हुलिया भी उसी प्रकार से रखा गया था। शुरू में टीम ने तीन लोगों को पकड़ा था और उनसे चौबीस टिकट बरामद हुए थे। पता लगा कि निर्धारित मूल्य से तीन गुना कीमत तीन गुना कीमत पर इन्हें बेच रहे थे। बाद में एक दूसरे शख्स को पकड़ा, टिकट यहाँ मिले और जब ऑनलाइन जब चेक किया गया तो पता लगा कि यह फोर्ज टिकट है। पूछताछ पे पता लगा कि ये लोग मोबाइल एप्लीकेशन और कलर प्रिंटर के आधार पर अपने साथियों के साथ ये फोर्ज टिकट बनाते हैं और उन्हें बाहर बेच रहे होते हैं। बाद में पूछताछ के आधार पर ही कुल मिलाकर पांच लोगों को फिर पकड़ा गया। उनसे पांच मोबाइल, कलर प्रिंटर और अन्य मटेरियल भी सीज किया गया है। पूछताछ में यह निकल कर आया कि ये सभी लोग मुंबई के रहने वाले हैं। जहां भी IPL मैच होते हैं उन शहर में ये जा रहे होते हैं और वहां फोर्स टिकट को बेचकर वहां कीमत से दो गुना तीन गुना कीमत पर बेच रहे होते हैं। इस संदर्भ में हमारे यहाँ एक केस दर्ज करके जांच की जा रही है।